हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो हम आज स्टार्ट करेंगे chapter1 का next topic understanding diversity grade 6 CBSE का। तो हम बात कर रहे थे मेकिंग फ्रेंड्स की, उसमें मैंने आपको स्टोरी सुनाई थी समीर 1 और समीर 2 की। उसमें मैंने आपको बताया कि ये जो डिफरेंसेस हैं, एक तरीके से Diversity है कि ये भी बच्चा अपने में यूनिक है और ये भी अपने में यूनिक है, बट साथ ही साथ बहुत ज्यादा इनइक्वालिटी भी है, क्योंकि कोई बहुत ज्यादा गरीब है, कोई बहुत ज्यादा पुअर है। और इनइक्वालिटी होने का सबसे इंपॉर्टेंट जो कारण है वो है कास्ट सिस्टम। अब ये कास्ट सिस्टम आप लोगों को समझा देती हूँ, बुक में ऐसे नहीं समझाया, बट ऐसा होता है कि हिंदूज में चार तरीके के कास्ट हैं जो ब्रह्मा के, अ, बॉडी से निकले हुए हैं। वो चार टाइप की कास्ट जो होती है, सबसे पहले हम बोलते हैं ब्राह्मण्स, दूसरे हम बोलते हैं क्षत्रियास, ठीक है, डिफरेंट ऑर्गन से, जैसे ब्रह्म, ब्राह्मण्स जो होते हैं वो बोला जाता है ब्रह्मा जी के मुंह से निकले। फिर उसके बाद क्षत्रियास आ जाते हैं, फिर आ जाते हैं वैश्यास और फाइनली आ जाते हैं शूद्रास। और एक लोग, एक सेट ऑफ लोग जो हैं, जो इस कास्ट सिस्टम से बाहर हैं, उनको हम बोलते हैं दलित्स, या बहुत पहले बोला जाता था उनको अनटचेबल्स। आजकल सब लोग एक बराबर हैं, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। ये जो कास्ट सिस्टम है ये ऐसा क्यों बना हुआ है, पुराने टाइम से ये ऐसा बना हुआ है कि अगर कोई एक, अ, तरीके की ऑक्यूपेशन में है, मतलब एक तरीके का काम कर रहा है, तो वो उसी काम के ऊपर फोकस करेगा, वही वर्क करेगा, वही ऑक्यूपेशन करेगा और उस ऑक्यूपेशन से वो बाहर बदल नहीं सकता। तो कैसे होगा अगर वो बंदा बाहर, उसके बच्चे भी वही काम करेंगे और उसके आगे बच्चे भी वही काम करेंगे? ये तो एक तरीके की इनइक्वालिटी हो गई ना। अगर आप अपना प्रोफेशन ही नहीं चेंज कर सकते, जो शूद्रास टाइप के हैं अगर वो वैश्यास का काम नहीं कर सकते हैं, तो कैसे अपलिफ्टमेंट होगी? ये तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। तो इसी वजह से सबसे इंपॉर्टेंट जो सिस्टम हमने चेंज करना है वो यही चेंज करना है कि वैश्यास के अंदर, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दे देती हूँ, अगर मैं बोलती हूँ कि वैश्या कास्ट है या वैश्या कास्ट सिस्टम के अंदर आ जाते हैं, तो उसमें कौन आ जाता है? ज्यादा से ज्यादा मर्चेंट्स आ जाते हैं, ठीक है, बड़े ट्रेड प्रोफेशन के लोग आ जाते हैं। तो अगर कोई बंदा किसी और कास्ट से मर्चेंट बनना चाहता है, उसको दो ना अपॉर्चुनिटी। क्यों उसको इनकार किया जा रहा है? क्यों उसको इनइक्वालिटी फेस करने पे मजदूर, मजबूर किया जा रहा है? अगर एक मजदूर है जिसको बोला कि भाई तुम तो आज से पॉट ही बनाओगे, तो उसके बच्चे भी पॉट बनाएंगे। अरे उनको एजुकेट करो, उनको आगे लेकर जाओ, तरक्की की तरफ लेकर जाओ ना, तभी बात बनेगी। तो चलिए मैं आपको अगले क्वेश्चन का आंसर दे देती हूँ। अगला topic, what does diversity add to our life. अब आपने देखा यहां पर केस समीर 1 और समीर 2 का, दोनों अपने में यूनिक थे, दोनों के अलग तरीके के खान पान थे, दोनों के अलग तरीके के रहने के घर थे, दोनों के अलग तरीके के फेस्टिवल्स थे, दोनों के अलग, अ, फेस्टिवल्स अलग थे, क्लोथ्स अलग थे, सब कुछ अलग अलग था। यहाँ तक कि दोनों की बोलने की जो लैंग्वेजेस हैं, क्या मैं बोल सकती हूँ वो भी अलग थी? थे तो डाइवर्स। आप अपने दोस्त से ले लीजिए, कंपेयर कर लीजिए, आप आपके दोस्त, ठीक है, दोनों को अगर मैं कंपेयर करूं, दोनों में से किसी को स्टोरीज पसंद होंगी, किसी को बुक्स पढ़ना पसंद होगा, चलिए किसी को गोलगप्पे पसंद होंगे, ठीक है, किसी को पिज्जा पसंद होगा, किसी को जीन्स पसंद होगी, किसी को स्कर्ट पसंद होगी, और किसी को रेड कलर पसंद होगा, किसी को ब्लू कलर पसंद होगा। है कि नहीं डाइवर्सिटी? अगर सोचिए ब्लैक एंड व्हाइट होता, हमारा टीवी भी कलरफुल ना होता तो कितना बेकार लगता टीवी देखना भी ना। तो ये चीजें जो डाइवर्सिटी है तो हमारी जिंदगी को रंगीन बनाती है। आप सोचिए सबको आज की डेट में डिफरेंट तरीके की कहानियां सुनना पसंद है। अगर मैं बात करूं आपकी, हो सकता है आपको एनिमल की कहानियां पसंद हो, हो सकता है मुझे गोस्ट की कहानियां पसंद हो, हो सकता है मुझे परियों की कहानी पसंद हो, ठीक है, हो सकता है आपको कार्टून पसंद हो, डिफरेंट तरीके की कहानियां। मतलब ये आप अपने आप की चॉइस, आपकी जो चॉइस है उस हिसाब से आप कहानी सुनते हैं। तो जो लेखक होंगे इन कहानियों के, वो भी जरूर किसी ना किसी चीज से तो इंस्पायर हुए ही होंगे। जो राइटर्स है कहानियां के, हो सकता है उनको कहीं ना कहीं आइडियाज मिले हो। अब उनको आइडियाज कैसे मिलते होंगे कहानियां लिखने के, वो डिफरेंट या तो इमेजिन कर रहे होंगे, ठीक है, या फिर वो जाकर फॉरेस्ट में रह रहे होंगे देखने के लिए, या फिर पुरानी किंग्स या क्वींस की बुक पढ़ रहे होंगे जिससे उनको उनके बारे में नॉलेज मिले। हो सकता है ना ऐसा। या फिर वो सोच रहे होंगे अरे मेरी और मेरे दोस्त की दोस्ती कैसी है, इसी के ऊपर किस्सा लिख देता हूँ कि उसको वो पसंद है, मुझे ये पसंद है, हम कैसे मिले, हमने क्या किया। ये सब कुछ बताता है ना हमें, दोस्ती भी गहरी होती है। तो ये सब आइडियाज होते हैं जो हमें डाइवर्सिटी से ही मिल सकते हैं। अगर डाइवर्सिटी और रंगीन नहीं होगी लाइफ तो बहुत बोरिंग बोरिंग कहानियां आएंगी, मैं आपको पहले ही बता दूं। सोचिए, चलो छोड़ो इस सबको, आप ये सोचिए कि दुनिया में सेम तरीके के लोग सेम तरीके के कपड़े पहन रहे हैं, वही कपड़े ऐसे, ठीक है, सेम तरीके का खाना खा रहे हैं, सेम तरीके के कपड़े, सेम तरीके का खाना, सेम तरीके के लैंग्वेज, सेम तरीके के फेस्टिवल्स। um, कई बार आप दूसरों की लैंग्वेज सुनते होंगे तो आपको हैरानी होती होगी, अरे ये क्या बोल रहे हैं, कौन सी लैंग्वेज बोल रहे हैं। तो जब वो बोलते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। और तो और सोचिए सेम तरीके के एनिमल, सिर्फ दो एनिमल्स होंगे, एक ले लेते हैं डियर और एक ले लेते हैं कैट। वो भी छोड़िए, ऐसा कर लेते हैं सेम तरीके के कलर्स भी ले लेते हैं, दो ही कलर्स होंगे, ठीक है, एक ले लेते हैं रेड और एक ले लेते हैं व्हाइट। अब आप बताइए इसमें से आप क्या कहानी निकालेंगे? अगर आप रंग ही नहीं देख पा रहे, कहानियां ही नहीं समझ में समझ पा रहे, तो फिर तो बहुत पंगा हो जाएगा ना। तो इसीलिए एक लेखक को और जो पढ़ रहा है उसको भी पढ़ने के लिए कुछ इंटरेस्टिंग मसालेदार, जैसे आप बोलते हैं, आप तो सीरियल भी देखते हैं, वो मसालेदार जो चीज चाहिए होती है वो ही हमारी जिंदगी को बहुत रंगीन बनाती है, बहुत अच्छा बनाती है। अगर इंडिया में Diversity नहीं होंगी, भिन्न भिन्न प्रकार के रिलीजन और कल्चर नहीं होंगे, तो फिर मजा ही क्या है। ठीक है, तो हम कहाँ जाएंगे? हमारे को ट्रेवल करने का भी क्या शौक पड़ेगा कि अरे यार ट्रेवल क्यों करना, सेम ही तो है। अगर हमारी हिस्ट्री भी अलग नहीं होगी या हमारी ज्योग्राफी, कोई लोग पहाड़ पे जाना पसंद करता है, ठीक है, कोई लोग बीच पे जाने पसंद करते हैं। अगर हमारी ज्योग्राफी भी सेम नहीं होगी या हमारी हिस्ट्री उस जगह की भी सेम नहीं, सेम ही होगी, तो फिर कोई क्यों एक जगह से दूसरी जगह जाना पसंद करेगा? तो इसीलिए हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, Diversity इन इंडिया। आप मानते हैं ना इंडिया एक डाइवर्स कल्चर को बिलोंग करता है, बहुत सारे कल्चर आ जाते हैं इंडिया में, बहुत सारे रिलीजन के लोग आ जाते हैं इंडिया में, बहुत सारी प्रैक्टिसेस वो इकट्ठे फॉलो करते हैं, बट एक तरीके से है अलग। डिफरेंट टाइप की हिस्ट्री है हर जगह की, डिफरेंट टाइप की ज्योग्राफी है हर जगह की, क्लाइमेट हर जगह, लाइक वेदर हर जगह का अलग है। तो Diversity तो है बॉस इंडिया में। अगर आप देखें, लोग डिफरेंट लैंग्वेजेस भी बोलते हैं यहाँ तक। तो इस सब के अलावा लोग डिफरेंट लैंग्वेजेस, लोगों के डिफरेंट कस्टम्स, वही सब जो मैंने आपको पढ़ाया। आप सोचिए पहले क्या होता था, लेट्स से किसी ने भोपाल से अगर जाना है तमिलनाडु, तो पहले तो बैलगाड़ी होती होगी, एरोप्लेन भी नहीं थे, नो ट्रेन, ठीक है, नो एरोप्लेन, नो बस, कुछ भी नहीं था, ना गाड़ियां थी, ठीक है। तो एक जगह से दूसरी जगह वो कैसे जाते होंगे? ज्यादा से ज्यादा अगर बाहर के देश से एक देश में आना है, अगर इंडिया में आना है तो वो क्या करते होंगे, शिप का यूज करते होंगे, शिप पे आते होंगे। जैसे अरब लोग आए यहाँ पर, बहुत सारे केरला में बहुत सारे अरब लोग आए, वो शिप पे आए। चाइनीज लोग आए, वो शिप पे आए, ठीक है। या तो शिप पे जाते थे या फिर वो कैमल्स के ऊपर जाते थे, हॉर्स के ऊपर बैठकर जाते थे, या फिर फुट पैदल। अब देखिए आप यहां से यहां तक इतना डिस्टेंस कवर करेंगे, नई जगह जाएंगे, कोई कारण तो होगा उसका, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है, जब आप यहां से वापस जाने की सोचेंगे तो दो बार सोचेंगे, आप यही सोचेंगे चलो यार थोड़ी देर यहां पर रुक ही लेते हैं तमिलनाडु में, जान ही लेते हैं इनके लोगों के बारे में। तो होता क्या था, एक जगह से वन प्लेस टू अनदर, क्यों जाते थे लोग? अब इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। देखिए, कुछ कारण हो सकते हैं। सबसे पहले कारण तो ये कि वो ट्रेड करने जाते थे, अपना सामान बेचने जाते थे वहां पर, ठीक है। दूसरी जगह अगर वहां चले भी जाते तो काफी देर रुकते थे। दूसरी बात, उनको वहां पे क्यों रुकना पड़ता था? क्योंकि कुछ नेचुरल डिजास्टर अगर हो जाते थे उनकी जगह, उनके घर पे या उनके एरिया में, फॉर एग्जाम्पल आप ये ले लीजिए फेमाइंस हो गए, या वहां पर किसी तरीके का ड्रॉट की कंडीशन हो गई, तो उनको भागना पड़ता था। जब खाना ही नहीं है तो दूसरी जगह खाना खोजने के लिए जाना पड़ता था। या फिर अगर वहां पर वॉर हो गई उस एरिया पे तो डेफिनेटली उनको वो जगह छोड़नी पड़ेगी। अब अपना घर छोड़कर जब आप पराए घर में जाते हैं, पराए घर मतलब दूसरी जगह में जाते हैं, ये देखिए जैसे ये ले लेते हैं स्टेट वन और ये ले लेते हैं स्टेट टू। अब दोनों के अलग अलग कल्चर होंगे, दोनों के अलग अलग रहन सहन के तरीके होंगे, दोनों को अलग अलग टाइप की लैंग्वेज बोलने में आसानी होती होगी, दोनों को अलग अलग टाइप का फूड पसंद होगा, म्यूजिक दोनों का अलग अलग होगा, रिलीजन दोनों का अलग अलग होगा। अब जब दो तरीके के लोग, आप और आपका दोस्त मिलते हैं, तो दोनों में कुछ ना कुछ इंटरेक्शन होते होते कोई ना कोई डिफरेंट तरीके का कल्चर नहीं बन जाता। आजकल तो pop music, yo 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 yo, remix music चल रहा है, बहुत कुछ चल रहा है। तो इससे क्या हो जाता था, जब एक जगह से लोग दूसरी जगह जाते थे तो ये करते करते जो कल्चर है वो क्या हो जाता था, इंटरचेंज हो जाता था, इंटरमिक्स हो जाता था। यहाँ के लोग यहाँ पर कल्चर एक्सेप्ट कर लेते थे, यहाँ के लोग यहाँ का कल्चर एक्सेप्ट कर लेते थे। इसीलिए हमें देखने को मिलता है कि काफी जगह पर काफी दूसरी जगह के कल्चर्स का इफेक्ट है, क्योंकि एक दो दिन तो रहते नहीं थे, काफी लंबी देर तक वहां पर रहेंगे, तभी वहां के लोगों का रहन सहन। आप सोचिए, आप होटल में जाते हैं, एक दो दिन रहते हैं, क्या ही फर्क पड़ता है। बट अगर आप लंबे ट्रिप पे जाते हैं, कहीं पे किसी जगह पर एक दो महीने रुकते हैं, तो जगह जानने के अलावा आपको वहां के लोगों की जो लाइफस्टाइल है उसका भी पता चलता है, वहां की जो ज्योग्राफी है उसका भी पता चलता है, क्योंकि ज्योग्राफी के अकॉर्डिंग ही लोग वहां पर कपड़े पहनते हैं, ट्रेड करते हैं और अपने काम धाम करते हैं। तो आप क्या करते हैं, धीरे धीरे Diversity बढ़ाते हैं। एक तो ये कल्चर हो गया, एक ये कल्चर हो गया, एक दोनों को मिक्स कर कर एक रीमिक्स टाइप कल्चर हो गया, वो भी तो बन गया ना, ठीक है ना। तो Diversity तभी आती है जब लोग जो हैं वो दूसरे लाइफस्टाइल को भी अडेप्ट करते हैं, ठीक है। और तो और लोग जो हैं किसी जगह पर जाकर वहां की ज्योग्राफी देखकर वहां की लाइफ भी अडॉप्ट कर लेते हैं या वहां वैसे रहना स्टार्ट कर देते हैं, उसे हम Diversity बोलते हैं। और ज्यादा पढ़ने के लिए मैं आपको लद्दाख और केरला का एग्जाम्पल दूंगी, बट वो हम नेक्स्ट Class में करेंगे। अगर आपको सेशन पसंद आया तो please do not forget to like, share and subscribe. Thank you.